तो हलो फ्रेंड मैं आशीन सर्मा और आपके पने इस प्यारे यूटीब चैनल King of Everything बहुत बहुत स्वागत है इस विडियो में बताओंगो की आप एक YouTube चैनल क्रेट कर सकते हैं बहुत ही और बहुत अच्छे समझाओंगा मैं इस वीडियो में तो फ्रेंड जल्दी से वीडियो को सुरू करते हैं क्योंकि वीडियो बहुत बढ़ा होगा क्योंकि I think मैं मतलब सब कुछ एक एक चीच YouTube के बारे मैं बारी ती से समझाओंगा तो चलिए वीडियो को जल्दी सुरू करते हैं अपने PC स्क्रीन पर चलते हैं आपको सबसे पहले अपना कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है तो मैं भी अपना ब्राउजर ओपन कर लेता हूं सबसे पहले बता दूँ आपको आपका YouTube चैनल क्रियेट करना है तो आपको क्या क्या चीज़े जरूरत पढ़ेंगी तो पहले तो आपको Gmail अकाउंट फिलाल स्टार्टिंग में लगेगा स्रिफ एक Gmail अकाउंट और एक आपका mobile number दो चीज़े यह लगेगी तो दो चीज़े आपको अकाउंट की जरूरत पढ़ेगी ठीक है यहां फिर ड्राइविंग लाइसंस या फिर आपका पैन कार्ड यह सब चीज़े लगेंगी तो आगे लगेंगे फ्रेंट फिलाल अभी YouTube चैनल क्रियेट करने में एक आपको mobile number और एक Gmail अकाउंट ठीक है मैं यहां पी अप नीचे आपको desktop site का option मिलेगा तो वहां पे आप उसको टिक कर दीजेगा और यूटूब.com सर्च करेंगे तो आपका भी कुछ इस तरह PC जैसा आपके mobile में भी page open होगा ठीक है इतना clear उसके बाद फ्रेंट आपको यहां पे आप जब अगर आपने अगर चैनल क्रियेट नही आएगा ठीक है तो यहां पर हमको क्या करना है आपने इस Gmail ID को new बनाया है हमने यहां इस पर मैंने कोई भी चैनल अभी तक create नहीं किया है तो मुझे यहां पर create a channel को click करना है ठीक है और यहां पर आपको get started कर देना है यहां फ्रेंट्स आपको आपके यहां पर पूछ रहा ह क्योंकि मैं नाम अपने चैनल का अलग रखना चाता हूं मैं अस्विन सर्मा नहीं रखना चाता हूं उससे पहले बता दूँ आप अपना नाम कुछ ऐसा यूनिक सर्च किजिए जिससे की आपको पहली जैसी कोई सर्च करें तो नाम आपको टॉक्ट हो ऐसा चैनल किसी के पास नहीं हो ठीक है जैसे कि मैं एक यह मेरा नाम रखते ता हूं सिट्टू फॉर यू ठीक है यह मैंने जब लिखा तो फ्रेंड्स देखिए एक यहां पर साहू फॉर यू है लेकिन सिट्टू फॉर यू का चैनल कोई नहीं है यहां फ्रीटर्स में अबर्ट जाते हैं बनार देखिए फ्रेंड्स एक अल्ली यह एह साहू फार यू का चैनल हे लेकिन सिट्टू फॉर यू का कोई चैनल नहीं है मिन्स की अगर मैं सिट्टू फॉर यू चैनल रखता हूं toh मतलग की कोई भी हैगर यी सिट्टू फॉर यू साच गते हो मैं हिट तॉप पे दि T-Series लिखता हूं तो friends आपको यहां पर नमबर वन T-Series का channel दिख रहा है लेकिन अगर माण लिए आप ऐसा famous नेम को रखते हैं यहां पर मैं जैसे channel पर करता हूं तो friends आप इसके नीचे देख सकते हैं कितनी सारे Channel already fake और original तो आगे गए, यह कुछ जो verified स्वाल है है यहां पर verified का tick है यह original channels है T-Series के वे बट नीचे जो हैं यह सब same 4P names है देख सकते हैं T-Series, T-Series तो friends इसमें आपको rank करना बहुत मुस्किल होगा आप किसी को बताते हैं कि मेरा T-Series नाम का एक YouTube channel है तो इसमें क्या होगा कि friends जब T-Series नाम कोई search करेगा तो आपका कोई traffic यह T-Series वाले लेके चले जाएंगे और आपका channel ढूनने में बहुत मुस्किल हो जाएगी तो friends आपको सबसे पहले channel का नाम कुछ अलग रखना है different रखना है कि कि किसी के पास वो channel ना हो ठीक है तो मैं यहाँ पर सिट्टू for you रख देता हूँ मेरा नाम ठीक है इसको हम यहाँ पर I understand वाला option टिक कर देते हैं और इसको create कर देते हैं यहाँ पर हो चुका है यहाँ पर आपको और प्रोफाइल पिक्चर डालने का मतलब कि यहाँ पर आप अपना लोगो यहाँ पर रख सकते हैं और इसके नीचे आप अपने चैनल का description लिखेंगे जहाँ पर आपका email ID मतलब आपकी जो email ID होगी आप क्या YouTube चैनल पर पोस्ट क वगेरा है तो उसका link यहाँ पर डालेंगे और अगर आपका कोई दूसरा Facebook वगेरा पर है या फिर Twitter वगेरा पर या फिर Instagram का है तो आप यहाँ पर अपनी ID को डाल सकते हैं ठीक है तो मैं एक इसको setup लेटर कर ले था आप कर लीजेगा भी ठीक है तो यह आपका YouTube चैनल create हो ठीक है तो मैं मेरा एक YouTube चैनल मेरा जो YouTube चैनल है मैं वह आपको दिखाता हूँ कैसे कैसे क्या होता है ठीक है अब ही लिखा नहीं हूँ मतलब पर description में खिल कर फिलाल मैं अब ही मेरे YouTube चैनल को दिखाता हूँ यहां पर आप देख सकते हैं आपको पहले वहां पर description लिखने को option आया था तो description में मतलब कि आपका about ठीक है यह चीज़े वो है अगर आप description में जो भी चीज़े लिखेंगे करते हैं ठीक है यहां पर इस तरह से आप YouTube चैनल को अपने create कर सकते हैं और उसके बाद friends अब हम उसके creator studio में चलके कुछ बाते करते हैं ठीक है उसमें आपको tag वगएरा लगाना भी मैं बताओं यह tag लगाया है मैंने YouTube चैनल और यह जो software है यह क्या काम करता है मुझे कैसे यह सब दिख रहा है बट आप अगर ऐसा खोलेंगे चैनल तो friends कुछ भी नहीं दिखेगा यह सब चीज़े नहीं दिखेगी क्योंकि friends यह जो है यह एक अलग software है जो की एक extension है जो की हमें YouTube चैनल के बारे में पूरा detail देता है मैं किसी के भी चैनल के details निकाल सकता हूं इस software के थूँ इसके बारे में मैं बताओंगा आप ही आगे चल कर आपको ठीक है यहां पे आपका इस तरह से YouTube चैनल create हो चुका है यहां से आप सीधा upload वीडियो करेंगे तो यहां पर आपका YouTube पर वीडियो से अपलोड हो सकती है और यहां पर चलिए मैं अब भी बता देता हूं आपको go-live करने के लिए क्या option है तो friends यहां पर go live करेंगे तो यहां पर आपका stream unable बता रहा है तो friends यहां पर पहले आपको जैसी आपने देखी यहां पर जैसी go live प्रेस करेंगे यहां पर तो आपको यहां पर verified कराना बहुत जरूरी है verified कराएंगे तो देखें friends यहां पर किया यह pop up आ गया मेरे पास आप सब्मिट करेंगे तो फ्रेंड्स आपके पास एक OTP आएगा फिर उस OTP को वहाँ पे डाल देंगे और उसके बाद प्रेस करना होगा और फ्रेंड्स आपका ये को टिट कर दीजिगा यहां पर और आपका ये यूटुब चैनल क्रियेट हो चुका है ठीक है फ्रेंड्स हमें अप्लोड करने के ओफिसन बहुत जगा पर मिलते हैं एक आप चाहें तो अपने यूटुब चैनल पर डारेक्ट आ अंदर से भी अप्लोड कर सकते हैं वीडियो को तो यहां पे भी आपको अप्लोड करने का उप्सन आ रहा है क्योंकि फ्रेंड्स आगर आप न्यू अभी यूटुब चैनल क्रेट करें तो आपको बहुत जगा दिखेंगे यूटुब वीडियो से अप्लोड करने को यहां पर भी upload करने का option आएगा बट आप एक दो वीडियो जो हैसी post करने उसके बाद यह upload का बटन यहां से हड जाएगा एक आपको यहां पर मिलेगा upload का बटन और एक friends आपको creator यहां पर मैं upload बटन करता हूँ पहले आपको बताता हूँ की इस तर से upload की जाती अपनी वीडियो को यहां पर आपको यहां पर option आगया है upload करने का option आप चाहें तो यहां select करके file को यहां पर डाल सकते हैं यहां फ्रेंड आप सीधे अपने folder के अंदर से भी जाकर यहां से भी आप ले सकते हैं मैं यहां पर आपको एक वीडियो दिखाता हूँ मैंने एक यह वीडियो को मैंने select कर लिया ठीक है इसको जैसे ही मैं इसको खीचूँगा ऐसे ड्रिक करूँगा और यहां पर रखूँगा को यहां पर रखूँगा और यह फ्रेंड यहां पर इसको मैं छोड़ दूँगा इस तरह से आपका यह वीडियो अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा उसके बाद यहां पर देख सकते हैं यहां पर आपको सबसे पहले टाइटल वगेरा लिखना है जो भी आपको टाइटल लिखना हो लिख दीजिए उसके बाद देखे टाइटल भी लिखने का एक SEO फॉर्मूला होता है मतलब सर्च के सर्चिंग में कैसे आएगा तो वह सब चीजे एक YouTube चैनल को ग्रो कैसे करें वह सब क्या टिप्स ट्रिक है तो वह बहुत बड़ा फिल्ड हो जाता है एक बहुत बड़ा वीडियो बन जा यह सब टाइटल वगेरा कैसे लिखा जाता है और जिसे की लोग सर्च करें तो तुरण आपका भी दिखे और यहां पे जो यह discussion वगेरा है वो भी आप लिखे तो यह भी एक discussion भी बहुत माईने रखता है YouTube चैनल पे लिखने का ठीके का इस discussion भी आप जरूर लिखेगा उसक अभी जो पीछे बेन चैनल आर्ट होता है उसको कैसे डालना है ठीक है वो सभी चीजे आपको मैं सिखाऊंगा ठीक है तो अभी फिलाल हम आप अपलोड की बात कर रहे हैं तो यहां अगर आप यह जी चीजे हैं आपको प्लेश्ट वगेरा यह प्लेश्ट इसको कहते हैं इसके मतलब की यह होता है कि जैसे की एक पुरा कोर्स है आपने एक मान लीजे कोर्स बनाया है उसको चाहते है एक बुक के टाइप में पूरा एक रक्स तरगे प्लेश्ट का मतलब फेंड में बता रहा हूं ठीक है चाहें तो आप इसके अंदर प्लेश्ट यहां पे बनाक create करके उसके अंदर दस पंदर वीडियो को डाल सकते हैं उसके बाद जैसे कोई उसको जैसे प्लेडिस्ट में आपके आएगा तो वो सबको सजेशन करेगा कि यह प्लेडिस्ट वीडियो 1 है 2 है मतला एक पूरा कोर्स हो जाता है पूरा पेज बन जाएगा पूरा इसका एक फ बायम आरेड बतारा props you çी video और तो फ्रेंट्स यह जो वीडियो है यह पूंच रहा है यह 20 साल के नीचे तो बच्चे हैं वो देख सकते हैं या नहीं सकते हैं मतलब यह बच्चे लोगों के लिए वीडियो है या नहीं है जिसका ये नया वीडियो पे बहुत मतलब जैसे छोटे बच्चे लोग भी मतलब कुछ भी वीडियो जो आते हैं जिसमें थोड़ी फुल्टी बाते होती हैं चीजे होती हैं जो कि हम छोटे बच्चे ना देखे वैसी चीजे अगर ये होती हैं तो इसके लिए इन्होंने पह यह आपका जो वीडियो आपने बनाये हैं यह बच्चों को दिखाया जाए या नहीं दिखाया जाए तो फ्रेंड्स अगर आप इसको बड़े लोगों के लिए बनाया हैं उसमें बड़े लोगी उसको देखेंगे जैसे कुछ वर्किंग वगरा का आपने बना दिया कोई मसी यूज कर रहे हैं वहाँ पे कुछ बनाते टाइम में या फिर बच्चों के लिए नहीं है वीडियो तो फ्रेंड्स वहाँ पे आप इसको नो कर दीजे कि नहीं यह बच्चों के लिए नहीं है यह इसको बनाते टाइम में बहुत चीज़े प्रोब्लम होती है चोट वगरा शुर्ट信ज यहां पर आपको, मया ओण दंगाना है कि कखाई, हम पर कि एंड can's एंड स्कूप कर आक करना है, यह स्क्राइड प्लिक प्राइड कार्णा है, यह सब आको भूना है यह लिगा है. प्राइवेट मिंस की इसको आप प्राइवेट मतलब इसको खाली आप देख सकते हैं और यह वारा जो अन्लिस्टेट है इसका मतलब की कोई भी अगर आपके लिंक को आप अगर किसी लिंक या अपने इस वीडियो को जिस जिन लोगों को लिंक सेर करेंगे वही लोग इस वीडियो को देख सकते हैं और यह पब्लिक का मतलब कोई भी आपका वीडियो देख सकता है ठीक है गाइस उसके बाद अगर आप नीचे करेंगे इसको स्क्रोल तो यहाँ आपको सेडूवल का भी ऑप्सन मिल जाए अगर चाहते हैं कि मेरे वीडियो को में अभी यहाँ पोस्ट कर दूँ यहाँ पर टाइम वगएरा लिख दूँ ठीक है यहाँ पर जैसी में टाइम डेट लिख दूँगा उसके बाद इसको मैं पॉब्लिस करूँगा इसका मतलब फिर जो आपने यहाँ पर टाइम लिख कर देता हूं ठिक है इस तरह से यह जैसी वीडियो पोछ्ट होगा यहाँ पर मुझे दिख जाएगा ठीक है तो मैं इसको ख्लोज कर देता हूं तो यहाँ पर आपका वीडियो अप्लोड होने लगेगा ठीक है तो अब friends मैं आपको यहां पर तब तक यह चैनल के बारे में कुछ बता देता हूं इसको कस्टमाइज कैसे करना है मैं इसको बैक कर देता हूं मेरे चैनल पर आगे आप फ्रेंड्स आपको यहां पर मैं कुछ इस टाइप का मेरे जो चैनल आप देख रहे हैं यहां पर मैं दिखाता हूं कुछ इस टाइप का अगर आपको बनाना है तो यह कैसे लगा है यहाँ पे इसको मैं हटा जिता हूँ यह एक अलग चीज़ है ठीक है आपको इस तरह से पूरा लुकीन दिखाना है फ्रेंड्स आपके यूटुब चैनल को तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको यह जो चैनल आर बनाएंगे यह पे अपना लोो कैसे ढलेंगे यहाँ पे आप यहाँ फोलो गेरा के लिए कैसे डालेंगे ठीक है एब यह चीज़ बात आते है कर फिर यह जो है यह जो यह आपर यह पे दिकेंगे यह वीडियो सबसे उर्ण भीया है यह妈य ज़सी कोई चैनल वीजिट करत एक इंट्रो के तरफ समझ लीजी एगर चैनल इंट्रो का काम कर देता है यह तो यह मैं ने वीडियो ऐस तरह से रखा हुआ है तो चलिए आभी मैं आपको यह सब करके दिखाता हूँ अपने इस चैनल को नए चैनल पर थीक है यहां पर यहां पर यहां पर जैसी को कृष्ट आप यहां से सिलेक्क कर सकते हैं या फिर आपको जैसे मैंने सिखाया आप जाएंगे यहां पर डारेट्ट और यहां से जो भी वो फोटो का उसको खीच कर यहां पर छोड़ देंगे डिट कर देंगे तो भी हो जायेगा ठिक हैस तो और यह सब फ्रेंड्स पहले की गैलरी वगेरा है आप चाहें तो यहां से स्लेक्ट कर सकते हैं ठीक है तो मैं अभी बनाना भी सिखाऊँगा आपको किस तर से यह चैनल आर्ट बनाना है अपने हाथ से और फ्रेंड्स यहां पर आप अपना लोगो यहां से डाल सकते हैं ठीक है यहां से आपना लोगो डाल सकते हैं कीजिए यहां पर आइकॉन पर और फ्रेंड्स आपको यहां पर आपको लोगो डालने का उप्सन आ जाएगा यहां पर आप अपना लोगो अप्लोड कर सकते हैं यहां इसमें भी उप्सन आ जाता है यहां से अप्लोड करने का ठीक है इस तरह से अप्लोड कर सकते हैं अपने klemmet channel पर लोगों पिर इसको wrr chief कर दीजे और यह आपका channel का यहाँ पे यह दो चीज आ गया थे जिका है जो की मैंने बताया यह और यह ऑप्षान आ गया अब हमें यह Maa यहाँ पे लिंक लाना है तो लिंक कैसे आता है और आप चैणल को immersे हो कि आप अपने इसने नहीं करना है तब तक आप अपने नीचे तके लिंक नहीं को वेरिफाइब कराना पड़ेगा ठीक है तब आप डाल सकते हैं देखिए गाइस मेरे पर यह आगया इडिट लिंक्स का ओप्सन जिसकी मदद से आप अपने चैनल पर लिंक वगएरा डाल सकते हैं कुछ इस टाइप में देखिए गाइस यहां पर आउट के बाद जो नीच 1000 घंटे पूरे हो जाए उसके बाद आप कर सकते हैं तो यह फ्रेंड आपका यूटूब चैनल को अगर मतलब मोनिटाइज करना है उससे अर्णि करनी है तो फ्रेंड आपको 4000 घंटे और मतलब 1000 सब्सक्राइबर कम्प्लीट होना चाहिए ठीक है यहां पर फिर आपको आपा यहां पे पहले जैसी अपलॉड कर देंगे 5-6 वीडियो को तब आपको फेंड सी हांपके मैं दिखाता हूँ क्या ओप्सन आजाएगा यहां पर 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 यहां प को सिखाता हूँ किस तरह से आप अपना logo और इसको create करेंगे चैनल art को ठीक है तो चैनल art को कैसे create करना है मैं वह वो शिखा जाता हूँ कि यहां पर जैसी simply अपने new tab पे जाएंगे मैं यहाँ पे new tab Open कर लेता हूँ यहां पे जैसी आप निव टेप पे जाएंगे, यहां पे आप सीधा canva.com लिखेंगे, यहां पे मैंने canva.com लिखा हुआ है, ठीक है, इसको मेरा स्पतने सर्वर क्या हो गया, फ्रेंस यह हो गया canva.com open, इस तरह से आप open करने के बाद यहां पी एक ऐसी साइट है, जो साइट हमें हमें हर तरह का design वगरा यहां पर मिल जाता एक टूचेड यहां पर design आप create कर सकते कोई digital marketing related हर चीजें यहां पर मिलेगी आप चाहें तो अपना visiting card वगरा banner ad वगरा सब कुछ logo वगरा poster वगरा फिर visiting card जो भी friends आपको social media पर या फिर business related या फिर आप digital marketing में हर एक चीजें यहां पर आप create कर सकते हैं जो की बहुत ही अच्छी साइट है यह ठीक है canvart.com यहां पर आप simply जब youtube लिखेंगे youtube art जैसे लिखेंगे तो friends आपको यहां पर channel art का option आ जाएगा इसका मतलब चैनल art का मतलब आप पीछे background में बना सकते थे यहां friends आपको अगर पुरा white page चाहिए इसकी size तो आप देख सकते हैं size में एक बार और दिखा देता हूं youtube यह देखें friends यहां पर 25 60 multiplied 140 140 पिक्सल्स का आपको यहां पर मिल जाएगा ठीक है तो आपको यहां पर size मिल जगई इसकी और यहां friends आप चाहें तो इन में से designs को select कर सकते हैं ठीक हैं यह design यह design उसके बाद उन designs के अंदर आप कस्टमाइज कर सकते हैं अपने हिसाफ से जो करना है ठीक है तो आपको अगर यह पूरा सीखना है कस्टमाइज करना भी तो मैं सिखा दूँगा मैं प्लीज मुझे कमेंट कीजिए और इस वीडियो को भो धेर सारा प्यार दीजिए जिसे मैं इस पर भी बना दूँआ पूरा तो यहां पर देखे थोड़ा बहुत मैं आपको सिखा देता हूं बट यहां पर भी तो यहां आपको यहां पर इस तरह का पूरा वाइट पें मिल गया है यहां से आप elements ले सकते हैं जो की एरो जो भी लेना हो गाईस ऐस तरह से ठीक है जो जो चीजे चाहिए मिल सक यहां पर वीडियो वगेरा भी आपको फ्री मिल जाते हैं और फ्रेंट्स यहां पर आपको फोटोस वगेरा भी मिल जाते हैं कई सारे फोटोस वगेरा जगर चाहिए आपको तो यह भी मिल जाएगा फिर अगर टेंपलेट तो आप देखे ही आगे में टॉप पे टेंपले चीजे जो भी चीजे चाहिए जो दियान करते हैं डियान उपस्टेश सब पर करेंगे में आप अक राखर सकते हैं जिनमें तो अब friends यहां पे यहां पे आप select कर लिजेगा बना लीजेगा और friends मुझे अगर आपको नहीं आ रहा था प्लीज मुझे comment जरूर कीजेगा मैं इस पर भी वीडियो बना दूँगा कैनवा को कैसे पूरा यूज करना है ठीक है यहां से आप logo और जो channel art है यह दोनों चीज को बना लीजेगा automatic वहां पे size मिल जाएगा आपको ठीक है वहां से आप दोनों size भी आपको पता चल जाएगा देखो guys यहां पे इसकी तीनों चीज यहां बन जा रही है देखो friends आप यहां से channel art भी बना सकते हैं channel logo भी बना सकते हैं जो की 1800 होगा ठीक है pixels का और friends यहां पे YouTube thumbnail बना सकते हैं जो कि आपको यहां पर ज्यादा कुछ भी वह नहीं करना page बगदा कुछ select नहीं करना automatic सब कुछ हो जाएगा ठीक है तो यहां बहुत ही जबर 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 बनाने को अफसन आएगे थमरिल बना लिए तो बना लिए अपने हिसाफ से जैसा आपको अच्छा लगे ठीक है यहां पर इस तरह से आपका पूरा चैनल डिजाइन हो जाता है ठीक है उसके बाद अब मैं आपको इसको वेरिफाइट करवा देता हूं आपके यूटूब चैनल को ठीक है तो यहां पर आप सिंपली जब अपने चैन चैनल में आपको जाना है चैनल के अंदर जाना है और यहां पर यहां पर यहां पर आपको यहां पर जाकर क्लिक करना है और आपको यहां पर यहां पर यहां पर दिख रहा है बाट फ्रेंट जो फीचर्ट है रिक्वायर फोन वेरिफिकेशन तो यह जो आपका यूटूब चैनल है वो verified हो जाएगा उसके बाद friends आपको जो मैं बोल रहा था कि आप यहां से जो यह link होगेरा डालने का option है वो start हो जाएगा जब यहां पे इसको verified कर लेंगे तो friends यहां पे verify phone number को जैसी आप इसको click करेंगे वैसी friends आपको आपको से mobile number मांगा जाएगा यहां पे आप इसको select कर लिजिए अपना mobile number डाल लिए ठीक है तीस तरह से mobile number यहां पे भी डालना पड़ेगा और friends आपको live streaming करने के लिए भी जो मैंने थोड़ी दिर पहले बताया आपको वहां पे भी आपको mobile number से verification दो बार कराना पड़ेगा ठीक है guys तो इस तरह से आप verification करवा सकते हैं और तीस तरह से friends आप verification करा लिजेगा अपने mobile number से ठीक है तो अब friends यहां पे कुछ और चीज़े में branding के बारे में बाता देना हो इसका मतलब friends जब आपका YouTube चैनल पे आपको मेरा logo दिख रहा है तो यहां पे आप इसको select कर सकते हैं और यहां पे friends आप यहां पे choice image select कर सकते हैं और आप यहां से image को select कर सकते हैं जो आप यहां पे आप दिखाना चाहते है watermark लगाना चाहते हैं और यहां पे advanced settings की जो option friends यहां पे आपको बहुत चीज़े तो यह फ्रेंट को पावाला जो मैंने बताया बच्चों के लिए है या फिर बड़ों के लिए है जो भी ठीक है इसको मैंने रखा यहाँ आप अगर आप पूरा चैनल यह बच्चों के लिए तो आप येस वाले यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं जिसके इसमें लिखा हुआ है कि आपका चैनल पूरा खाली वच्चो के लिए है आप यहां ब pouvoir करें विडियोस एप्लोट करेंगे को यहे ही उनको गद levant изб नहीं है नहीं हम विडियोस नहीं डालते हैं बच्चो के लिए खाली वड़ा के लिए बनाते है यहां फिजिन आप यहां पे, इसको सेलेक्ट नहीं दिया हैं पर Google Ads की जो अकाउंट है लिंक करनी होगी तो Google Ads श्याद्च भेंग कैसे लिंक करनी है सो मैं आपको दिखाता हूँ तो तो जो जिस तरह से करना है और कैसे पर श्रफा कर दो दिया हैं जो just subscribe का Corinthians half on मेरे यूटूब पे गया और फ्रेंड्स आपको यहां पे जैसी चैनल में जाते हैं आपको यहां पे दिख जाता है मेरा सब्सक्राइबर अगर आप चाहते कि नहीं यह हाइड रहे तो फ्रेंड्स आप यहां से इस बटन को टिक कर दिजिए इसकी वजह से आपको जो है वहाँ पे आप अपने चैनल का कीवड वगएरा लिख सकते हैं जिसे की टेग कह सकती है। यहां पे फ आपका भी channel दिखाया जाएगा उन्हें यह सब tag वगेरा है ठीक है यहाँ पे आप keyword वगेरा लिक सकते हैं फिर friends आपको यहाँ पे आपकी country select कर लेनी है जो भी आपकी country है ठीक है то आप उसको select कर सकते हैं आपने country को मैं यहाँ पे India select कर लेता हूं और और friends इसको आप चाहें तो save कर दीजिए उसके बाद friends आपका यहां पर यह complete हो जाता है ठीके तो आप इस तरह से settings कर सकते हैं उसके बाद monetization की बात रही तो friends आपको monetization के लिए यहां पर आपको 1000 subscribers चाहिए होगा और public का जो 4000 घंटे हैं वो complete होना चाहिए उसके बाद friends आप आपका monetization on हो जाएगा जिसके बाद आपकी earning start हो जाएगी तो friends यहां पर भी मैं कुछ बता देता हूँ जैसे कि हमने settings पर यह काम कर लेंगे तो friends आगे जो जो मैंने यहां पर आपको settings के अंदर बताया कि आप जो चैनल के अंदर जाते हैं तो friends आपको यहां पर country select करनी होगी और friends यह आगे कुछ टाइम बात जब आपका 4000 घंटे पूरे होने वाले हो तो friends आपको एक Google AdSync account बनाना पड़ेगा और उसके बाद जाके यहां पर उसको link करना पड़ेगा लिंक अकाउंट वहां पर एक number होगा जो number को यहां पर डालना होगा जिसकी मदद से जो Google के साथ ही यह आपका channel connect हो जाएगा उसके बाद friends आपका channel से आपका जो Google AdSync है वो आपके YouTube वीडियो पर एड़ोटाइज लगाएगा जिसकी मदद से आप से earning हो सकती है ठीक है यहां आप यह सब settings बहुत चीज़े हैं यहां पर फिलाल अगर आप नए YouTube है तो आप अपने content पर बहुत दम लगाएगे और SEO अगरा भी बहुत कीज़ेगा जैसे कैसे title लिखते हैं कैसे उसकी thumbnail कैसे लगाएगे अच्छी अच्छी और friends उसके अंदर चीज तर टैग अगरा थु चाहिए और आपको वीडियो तो प्लीज मेरे को कमेंट कीजिए और इस वीडियो को बहुत सारा प्यार दीजिएगा जिसके मुझे लगे कि हाँ आपको भी चाहिए क्योंकि आपका भाई बहुत मैनत बतल कर रहा है आपके लिए ठीक है तो आप प्लीज मेरे इस चैनल YouTube को सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को और वीडियो पसंदार हो तो प्लीज इसको लाइक कर दीजिए ठीक है तो मैं और भी चीजे थोड़े बहुत समझा जेता हूं यहां पर एनलाइस्टिक का ओप्सन है आपके रोज कितने ब्यूस आ रहे हैं ठीक है कितने यहां पर आपको यहां पर ओडियंस का ओफसन आ जाएगा फिर यहां पर जो यह सब और भी चीजे है रीच वगेरा यह सब बहुत चीजे आएंगे ठीक है यहां पर डश्बूर्ड में इतना सारा चीज दिखेगा ठीक है और डश्बूर्ड में आप देखेंगे तो फ्रे जाए पूरओ काई है और लफिडियों के आपको दिखायी जाती उर्समुरी दिखाया जाती बेदिंट और छोंतर असलिके सुम्स state of report तन सुमर्डी जाती है स्थमुभ्ड़ गदना 30 घंटे में इस इन यहांपे आपको दिखाया जाए जार है यहां पर A to Z आपको वीडियो दिख्याई जाएगी यहां पर ठीक है यहां फ्रेंड्स आप यहां पर अगर अगर इनलाइश्टिक का उप्षन करेंगे तो फ्रेंड्स आप इस वीडियो को देख सकते हैं कितना यह व्यू कर रहा है कब कितने बजे और यह 48 घंटे में कितना अब यह पाया यह वीडियो ठीक है और इस पर कितने आइसकी ओडियो दिटेंशन जो है कितने दे किया तो फ्रेंड्स यह वीडियो तीन अ मिनट 52 सेकेंड का है और इसमें से एक पर बंदा एक मिनट बीस सेंड देखता है तो मैरी यह 3 334.5 परसंट कि जो ओडियों YouTube का पूरा लोज अलग हो गया है कि किस वीडियो को रखना है किस को नीचे करना है जो कीवर्ड हो गयरा हम सर्च करते है YouTube पे हाउ टू मैं के कुछ भी जो हम रखते हैं friends उसके बाद आप उसको कैसे फाइंड करता है YouTube कि हाँ यह वीडियो अच्छा है लोग इस वीडियो को लोग ज्यादा देर तक देखते हैं और इसको लाइक वगयरा देते हैं सहर वगयरा बहुत मिलती है तो friends उन वीडियो को टॉप पे रखता है YouTube अपने उसको सबसे टॉप पे कर देता है उसकी वर्ड पे ठीक है यह चीज होती है YouTube चैनल के अंदर और friends यहां पर आपको अनलाजिस्टिक जो मिल जाती है अनलाजिस्टिक यह वाली ऐसी अनलाजिस्टिक है जो पूरे चैनल के वीडियो को पुरा कॉलिकुलेट करके यहां पर द यहां पर यहां पर डीटेल्स वगएरा जो आपके वीडियो के अंदर पहले भरा था उसकी चैनल टाइटल डिस्क्रिप्शन वगएरा जो जो चीजे लिखी थी वह सब चीजों को आप वापस से यहां पर इडिट कर सकते हैं और friends यह यहां पर टेग वगएरा लगाते हैं ट्यूबड़ी सॉफवेर है जिसको आप अपनी यूटूब चैनल के साथ कनेक करके और उसको ग्रो कर सकते हैं जो कि आपको बहुत चीजों मदद करता है जैसे कि इसमें टेग वगएरा लगाने में मदद करता है आपको टाइटल वगएरा डिस्क्रिप्शन वगएरा हर में मदद करता है बहुत जगा मदद करता है ठीक आपको पहली मतलब आपकी इस वीडियो पर मतलब इसका बहुत कुछ फायता है जो कि एक अलग प्रेपफर्म हो जाता है मैं इसके बारे में भी आपको बता दूँगा तो आप प्लीज कमेंट कीजिएगा में ये कीवर्ट ये क्या है ट्यव बड़ी कैसे इस्टॉलेशन करना है ये सब कुछ आपको त्युव बड़ी मैं आगे वाले वीडियू से में बता दूँगा क्योंकि वीडियो अरडी बहुत लंबा हो रहा है ठीक और अब मैं बता दूँगा आपको इंडी स्क्रिन क्या होता है और कार् छोटे हैं एक यहां देखते जाते हैं फिर इधर भी एक video से करना चूछाँ में बना सकते हैं कि हम लाइट में आपका जब वीडियो खतम हो तो लोग अगर आप देखना चाहेंगे वीडियो तो आप देख सकते हैं यहां पर एक सेलेक्ट कर लेता हूँ इंडियु क्लिक कईक हैं यहां पर फ्रेंड्स पर प्लस ब्राइस अमें क्या में क्डा प्लस सक्रिंट कर ओँगा तो यहां पर मेरे को neuroma का चैनल का सब्सक्राइर रखना या फिर निवीडियो में क्लिक करूँ इसके लिए मेरे को option नहीं आ रहा है तो आप और वीडियो को भी लगा सकते हैं यह सब अलग चीज है आप एक फ्रेस वीडियो को कीजिए का पहले उसके बाद फ्रेंड्स आप यहां पे यह आई बटन लगा सकते हैं जो की कार्ड्स होता है जैसे आप वीडियो देखते हैं आपको इधर आई बटन दिख जाता है यहां पर आई बटन दिख जाता है ठीक यह आप इस तरह से आई बटन लगा सकते हैं जिससे की मतलब आप अपने वीडियो को दिखा सकने कई साइव लोगों को और यहां पर यह जो ट्यूबटी बहुत कामका भी है यह भी मैं एक ब इपलाई वगेरा सब कुछ यहां से कर सकते हैं ठीक है यहां पर आप यहां पर कर सकते हैं कर सकते हैं कर सकते हैं ठीक है उसके बाद आपको यहां पर सब टाइडल का उपसन आता है जिसमें आप यह एक अलग चीज़े फिंस में आपको आगे बताऊंगा आगे वीडियो सम अप्लोड करेंगे ठीक है यह सब चीजे आ जाती है ठीक है लोकेशन खाई डालते ही चालो हो जाता है उसके बाद आपको यहां पर ओडियो लेडरी मिल जाती है जिसकी मदद से आप अपने वीडियो के अंदर बैगरांड म्यूजिक लगा सकते हैं और इनी ओडियो को अपन सब्सक्राइब करें तुम अर्णिंग करो गलत चीजे हैं ठीक है तो आप गलत चीजे प्लीज मत कीजेगा आप जेनुवर्ण कुछ लोगों को सिखाने में यूजिक कुछ सिखाईये लोगों को कुछ नॉलेज दीजिए जिसकी मतलब से आप भी अर्णिंग कीजिए तो अच्छा लगे हाँ मैंने अच्छा कुछ सिखा के किया है गलत चीजें मत बताईएगा ठीक है और ऐसा ही मत किजिए किसी दूसरे का वीडियो क्यों कॉपीराइट ये चैनल जो यूटूब है बहुत ही स्ट्रीक है कॉपीराइट को लेकर ठीक है तो कॉपीराइट वाला काम मत कीजेगा कर दो कुछ दिनों में इस के लिए इस चीज के बारे में बिलकुल कुछ नहीं बताऊँगा ये पहले का YouTube स्टूरियो है जो आप अभी देख रहे हैं यहां पर पुडा टोटल यह सब चीजे हैं और सेटिंग के अंदर आपको मैंने दिखा दिये यहां पर जन के अंदर आभी आपको ये सब चीजे में ने सिखा दिये उसके बाद यहाँ पे अप्लोड डिफाइट का आता है अगर मान लिजे आपने यहाँ पे लिखना चाहते हैं खाली हलो फ्रेंट वेलकम बैक टू माई यूटीब चैनल यहाँ अगर लिख देंगे तो फ्रेंट्स यहाँ पे जो भी लिखेंगे अगर इसको इसको लिख लिख कर, ये टायरे में बार बार लिखने की जोड़त पर चीजोंगों को यहाँ पे डाल सकते हैं जैसे अप पोस्ट करेंगे एंगे य लिखने के बार बार जब़त नहीं पड़ेगा ओटमेटिक लिखा हुआ आपको लोकेशन वगेरा यह सब केटेगर वाला स्लेक्क कर सकते हैं अपने हिसाफ से ठीक है यहाँ पर लेंग्विज इसलेक्ट कर लीजेगा अपना उसके बाद एक आपको यहाँ पर अलग फीचर से में आपको यह भी आगे आने वीडियो में बताऊंगा यह सब आपको फोकस करना अपने मेन कंटेंट पर कि आपको अच्छे वीडियो डालने हैं और यह जो दो चीज है इसको पुरा कंप्लीट यहां तक पुरा भर देना है जिसके बाद आ आप गूगल एट सीन अकाउंट बनाएंगे जो कि गूगल एट सीन अकाउंट बन जाने के बाद फ्रेंड्स आप वहां से उसको लिंक करेंगे अपने यूटूब अपने यूटूब चैनल के साथ ठीक हैस जिसके बाद आपका कंप्लीट हो जाता है पुरा यह आप उससे आपका यूटूब चैनल इसके साथ लिंक हो जाएगा तो आप उससे अर्निंग करना इस्टार्ट कर देंगे ठीक हैस तो बस यही थी वीडियो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो प्लीज पसंद आई हो तो प्लीज इस चैनल को लाइक कर दिए वीडियो को लाइक कर चैनल के बारे में बता दूँगा सब कुछ ठीक है चलिए मिलते हैं नेक्ट वीडियो में बेश्ट ओफ लग्च